हेलो दोस्तों, मैं सरोज आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे चैनल Sarojkakitchen में। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम खिले खिले sabudana खिचड़ी की रेसिपी। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो साबूदाना जो खिचड़ी है बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं बनेगा, बहुत ही खिला खिला बन के तैयार होगा। तो आज हम बनाएंगे उपवास स्पेशल sabudana खिचड़ी। आप इसे ऐसे बना खा सकते हैं, लेकिन आज मैं उपवास के लिए बनाऊंगी। तो यहाँ मैंने साबूदाना को पहले ही भिगो के रखा था चार से पाँच घंटे के लिए। आप देख सकते हैं कि एक एक दाना जो है कितना खिला खिला है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है। तो साबूदाना को भिगोना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसे मैंने चार से पाँच घंटे के लिए भिगो के रखा था। आप देख सकते हैं मैश करके कि साबूदाना कितना अच्छे से फूल चुका है। साबूदाना को भिगोने के लिए आप क्या करें, जब आप साबूदाना भिगो रहे हैं तो साबूदाना को उतना ही भिगोए जितना पानी में साबूदाना डूब जाए। बीच में क्या करें कि साबूदाना को थोड़ा सा पानी से छींटे मार दे, आधे एक घंटे के बाद ऊपर नीचे करके थोड़े थोड़े पानी का छींटा मार दे, तो आपका साबूदाना जो है एकदम परफेक्ट भीगेगा और अच्छे से फूल जाएगा, बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। यहाँ पे हमारा साबूदाना तैयार हो चुका है। तब चलिए हम चलते हैं अपने अगले प्रोसेस में। यहाँ मैंने गैस पे कढ़ाई रखा है, कढ़ाई गर्म होने देंगे। इसमें हम डालेंगे घी। हम उपवास के लिए बना रहे हैं तो घी डालेंगे। आप चाहें तो इसे ऑयल से बना सकते हैं, अगर उपवास के लिए नहीं बना रहे हैं तो जीरा डाल देंगे तड़के में। साथ ही में डाल देंगे हम इसे थोड़ा सा चटकने देंगे। चटकने के बाद डालेंगे हम इसमें हरी मिर्च। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिए जितना आपको तीखा खाना है। हरी मिर्च को थोड़ा सा भुनेंगे। साथ ही में डालेंगे हम कड़ी पत्ता, बहुत ही अच्छा फ्लेवर लेकर आता है साबूदाना खिचड़ी में, है तो ज़रूर डालें। थोड़ा सा भुनेंगे इसको। ये देखिए कड़ी पत्ता थोड़ा सा भून चुका है। यहीं पर डाल देंगे हम अपना हुआ उबला हुआ आलू। आलू को मैंने पहले ही उबाल लिया था, उबाल के छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। आप चाहें इसे बिना उबाले भी डाल सकते हैं, पर आलू को थोड़ी देर तक पकाना पड़ेगा या आलू को फ्राई कर लीजिए, पर मैंने आलू को उबाल लिया था। ये देखिए आलू तो बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। यहीं पर डाल देंगे अपना हम साबूदाना। ये देखिए कितना खिला खिला है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है। यहीं पर अपना हम साबूदाना डाल देंगे। फ्लेम को लो रखेंगे, एक बार मिला लेंगे इसे। साबूदाना को अच्छे से चलाते हुए हम पकाएंगे लो फ्लेम पे। अगर आपका साबूदाना अच्छे से फूला रहेगा तो कढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। अगर वही जो साबूदाना है अच्छे से नहीं फूलेगा, कम फूलेगा तो कढ़ाई में चिपकने लगता है। इस बात का ध्यान रखें, साबूदाना को अच्छे से भिगो दे। यहाँ पे मैंने मूंगफली का पाउडर लिया है, भुना हुआ मूंगफली को मैंने पीस लिया है। बहुत ही अच्छा फ्लेवर लेकर आता है साबूदाना खिचड़ी में। तो हम दो चम्मच डाल देंगे।
मैंने छोटा चम्मच लिया तो तीन चम्मच डाला है, अगर बड़ा चम्मच है तो दो चम्मच डालें। मैंने पहले ही मूँगफली को भून के दरदरा पाउडर बनाया था। स्वाद के अनुसार नमक डालें। यहाँ पर मैंने सेला नमक लिया है, क्योंकि मैं उपवास के लिए बना रही हूँ। अगर आप उपवास के लिए नहीं बना रहे हैं तो यहाँ पर सादा नमक ले सकते हैं, आपके ऊपर है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप उपवास में खाते हैं तो एक टमाटर भी काट के डाल सकते हैं आलू के साथ, जहाँ मैंने आलू फ्राई किया। इसे ढककर हम पकाएंगे लो फ्लेम पे। बीच में ढक्कन हटाकर चलाते रहिए। ये देखिए हमारे साबूदाना का जो खिचड़ी है लमसम बन के तैयारी हो चुका है। तो एक बार चला लेंगे। ये भी डाल देंगे हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया, इसे मिला लेंगे। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा मूंगफली फ्राई करके निकाला था, बहुत ही अच्छा लगता है साबूदाना खिचड़ी में, तो मूंगफली ज़रूर डालें। मूंगफली को मैंने पहले ही फ्राई करके रख लिया था दूसरी गैस पे, मैं वीडियो में नहीं दिखाई हूँ। अब इसे चलाते हुए हम मिला लेंगे। गैस को बंद करेंगे तो हमारा साबूदाना खिचड़ी जो है खिला खिला बन के तैयार हुआ है। गैस को बंद करने के बाद हम डालेंगे आधा नींबू का रस। ध्यान रहे गैस बंद करने के बाद ही हमें नींबू डालना है। मिला लेंगे। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं बना है साबूदाना खिचड़ी, कितना खिला खिला बना है। एक एक दाना मोतियों जैसा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपका साबूदाना खिचड़ी जो है बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। तो चलिए सर्व कर लेते हैं। हमारा खिली खिली साबूदाना खिचड़ी बनके तैयार है। तो इस उपवास में आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आप सबको बहुत ही पसंद आएगा। इसे थोड़ा सा हरा धनिया से हम गार्निश कर लेंगे। तो तैयार है मैंने बहुत ही टेस्टी साबूदाना खिचड़ी। तो आप सब इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में घंटी के बटन दबाते जाएं ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आए सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।